इस विडियो में हम discuss करेंगे class 6th की science ठीक है science शुरू करें है हम class 6 से इसका chapter 1 है भोजन यह कहां से आता है इस chapter को discuss करेंगे हम कि भोजन किस किस तरह क्या होता है और कहां कहां से हमें मिलता है ठीक है तो चले शुरू करती है देखें फर्स्ट पॉइंट है कच्ची सामगरी जो कच्ची सामगरी जो कच्ची चीजी होती है जैसे फल है सबजी है गेहूं यह कहां से प्राप्त होती है हमें यह हमें पादपू यानि की पोधों से प्राप्त होती है पादप किसे कहा जाता है पोधों को यह पादप कहा जाता है तो कच्ची सामगरी जैसे फल है या सबजी हुई गेहूं दाल चाली कहां से मिलते हैं हमें पादपो यानि कोधों से प्राप्त होती हैं ठीक है कुछ ऐसे पधार्त भी है जो खानी हो गया मिन्स जिने हम खाती हैं पीते हैं जो भी है वो किस से प्राप्त होती हैं हमें से मिलती है ठीक है तो कच्ची चीजे जो होती है वह कहां से मिलती है पेड़ पोध हो से और कुछ अदिया खाद्यापदार्थ वह हमें जन्तुओं से प्राप्त होती है इसके अलावा देखे गाएं बक्री तथा भैंस दूद देने वाले कुछ सामान्य पशु हैं ठीक है द नियुक्त धूद से बंती है ठीक है ठीक है चीडे से बाद देखे भारत की विभीन प्रदेशों में खाय जाने वाले भोजन में बहुत अधिक विभी इता है में आ हर जगेह का खाना जाया अलग है किसी राजय में कॉई खाया जाते हैं 12 से मिलती है अब यह इसके बाद देखें जो जन्तु केवल पादप खाती है, पादप मीज़ पेड़ पोदो से जो सामगरी प्राप्त होती है, जो सिर्फ उन्हें खाती है, वो क्या होते है वो साकहारी होते है, जो जन्तु केवल जन्तुओं को खाती हैं यह था पादप खाती हैं उन्हें साकारी कहते हैं लेकिन जो केवल जन्तुओं को खाती हैं वो क्या है मास सहारी है ठीक है तो जन्तुओं से देखें वो पढ़ा थामनी क्या क्या प्राप्त होते हैं मास वगेरे भी तो वो क्या होते है मासा हारी जो उन्हें खाती है और जो दोनों तरह का खाती है जो पेड़ पोदो द्वारा प्राप्त होता है पादप द्वारा जो प्राप्त होता है और जन्तो द्वारा जो मिलता है वो दोनों कोई खाती है वो क्या होते है उन्हें सर्वाहारी कहते है तो देखिए जो जन् जरूत है दूद की चावल की चीनी की और पानी की ठीक है अब दूद देखिए किस से मिलता हमें जन्तू से मिलता है इसी तरह चावल है यह किस से मिलता हमें पोधे से मिलता है तो यह जब मिक्स करके कोई चीज बनाई जाती है एकटा करके जो मिलाया जाता है यह क्या होती है नहीं हम कहते हैं संगठक ठीक है कोई चीज जब चीजों कोई खटा करके मिलाई बनाई जाए वो क्या होती है संगठक होती है ओके आगे देखें बीज से सिशु पोदे का उगना क्या कहलाता है अंकूरन कहलाता है तो बीज से जब पोदा उगता है तो वो क्या होता है नेक्टर भी डाल सकते हैं तो दोने याद रखें मक्रंद या नेक्टर या क्या नेक्टर बनता है आगे देखिए पादपों के वे भाग जिने खाया या पकाया जाता है उन्हें खाध्य भाग कहते हैं कोई खाघा थी जैसे कौन से बाग होते है फल फूल पत्त जड और फाहानता च्वा Iुम दिखेसा अलग अलग ऐसे लुच से वह यह ँद्रफ। तो देखे फर्स्ट कोशन है यह जो है इसकी एकसराइज ही है जो चैप्टर है 6 का उसकी जो लास्ट में जो एकसराइज दियुए अभ्यास जो दिया हुआ है वही डिसकस करेंगे एक बर आप इसे देखेंगे तो आपके सारी कोशन जो आपको खुद बाखुद क्लियर हो ज आवास और अतिरिक तंगों की आधार पर ग्रहाण करतीह हैं वे भी धीकशन के नाम लिखिए तर। बताईए इनके कोन से भाग कॉपयोग खाध्य से याद रखिया अलु का तनी से आलु का जुखानी योग्य भाग है वो कहा सी मिलता है तनी सी मिलता थीक है ये कई बार पूछे जाते हैं यह important है तो देखिए पांच पदार्थों को देखेंगे ठीक है मूली का कुन से है खाने योग्य भाग जड़ और पत्ता उसके बाद अमरूद का जो खाने योग्य भाग है वो है फल गाजर का जड़ और गेहुं का बीज ठीक है नेक्स कोशन देखें कोलम एक में दिये गए खाद्य पदार्थ का मिलान कोलम दो से कीजिए देखें फस्ट है दूद दही पनीर घी ये क्या है दूद दही पनीर घी है ये किस से मिलते हैं जन्तूं से मिलते हैं तो ये क्या सभी जन्तू उत्पाद हैं पालक फूलगो भी ग की जाजर यह क्या है शब्जियां तो सब्जियां हैं सेर वम भाग क्या करती हैं दूसरे जंतु को खाते हैं शाका हारी पादप उतवाद खाते है चीके लास्ट कोशन देखे दिये गए सब्दों शेर रिक्तिस्थान की पूरती कीजिए बाग एक डैश है क्योंकि यह केवल मास्क खाता है तो जो मास्क खाता है वो क्या होते हैं मासाहारी तो अंसर हो जाएगा मासाहारी हीरन केवल पादप उत्पाद खाता है और इसलिए इसे क्या कहते हैं सिर्फ पादप खा रहा है तो वो क्या हो जाएगा साकाहारी तोता केवल डैश उत्पाद खाता है तो तोता केवल जो है वो पादप उत्पाद खाता है तो अंसर आएगा पादप छीके अगला देखिए जो हम पीते हैं वह प्राई गाएं भैस या बकरी से प्राप्त होता है गाएं भैस और बकरी से हमें क्या मिलता है दूद प्राप्त होता है तो आंसर क्या हो जाएगा इसका अंसर होगा दूद जो दूद हम पीते हैं, हमें प्राइबस या बकरी से प्राप्त होता है, इसलिए ये क्या है, जन्तु उत्वाद है, हमें चीनी किस से मिलती है, चीनी मिलती है हमें गन्ने से, ठीक है, तो ये था 6th class का chapter 1, भोजन कहां से मिलता है, next वीडियो में हम chapter 2 discuss करेंगे, भोजन के carbohydrate, वसा, प्रोटीन, इन सभी के बारे में discuss करेंगे, okay, thank you so much.